Hello and welcome my dear soul family. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। आज की reading है मोस्ट अवेटेड, तो किसी भी डिले को किए बिना आज की reading को स्टार्ट करते हैं। कैंडल वैक्स reading होगी, आशा करती हूँ आपको पसंद आएगी। ध्यान से देखिएगा और हम आज बताएंगे कि आपके person का अभी हाल कैसा है, ठीक है ना। क्या सोच रहे हैं आपके person, आने वाले टाइम में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो अपने person से। तो चलिए शुरू करते हैं। reading को तुरंत लाइक कर देना, अपने एनर्जीज को क्लियर करो, अपने अंदर क्लैरिटी रखो। ओम नमः शिवाय। आपके person की एनर्जी देखते हैं, आपके person की एनर्जी क्या है, कोशिश करते हैं। एंजल्स हमें गाइड कीजिए। मेरे व्यूअर्स के जो person हैं उनकी एनर्जी क्या है। एंजल्स से मैं प्रार्थना करती हूँ, परमपिता परमात्मा से मेरी दरख्वास्त है कि वो बताएं कि आप दोनों की करंट एनर्जी, आपके person की करंट एनर्जी इस वक्त क्या है। प्रार्थना करूंगी कि एंजल्स मेरी मदद करें। इस रिश्ते में स्पेशली अगर आपके person को लेके बात करूं, इतना आसान नहीं है इनसे डील करना। आप किसी ऐसे इंसान से डील कर रहे हो जिनके ऊपर ना किसी भी चीज़ का असर बहुत कम रहता है। अभी थोड़ी देर पहले किसी चीज़ के बारे में बात हुई या कितनी भी बड़ी लड़ाई हो गई, कितनी भी झड़प हो गई आप दोनों के बीच में, वो person समझ जाएंगे। ऐसा नहीं है वो कभी भी आपको मना नहीं करेंगे सब कुछ, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो पूरी तरीके से सुधर जाएंगे। बार बार वही चीज़ रिपीट होते हुए देख रही हूँ, रिपीटेड पैटर्न्स देख रही हूँ आपके person की तरफ से, है ना। और ऐसा लग रहा है कि इतना कुछ होने के बाद भी ना आप चाहते हो कि आप, आपके person आपको कांटेक्ट करें, आपके person आपको कॉल करें। आप चाहते हो कि एक बार कंफर्मेशन आपको मिले कि हाँ आपके person अभी भी आपको याद करते हैं, आपके person के मन में अभी भी ये सब चीज़ें हैं कहीं ना कहीं। और ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे ना आपको कहीं ना कहीं जैसे कहते नहीं है, ये जो एक कड़वी मेडिसिन है वो खानी पड़ रही है और आपके मन में ये चल रहा है कि क्या सच में इस रिलेशनशिप का एंड हो गया है, क्या सच में मेरे PERSON कभी वापस नहीं आएंगे। तो आप इस समय अपने आप से बहुत ज़्यादा सवाल पूछ रहे हो। कनेक्शन टूट चुका है और काफ़ी टाइम से आपकी बात नहीं हुई। अगर ये सब सच है तो लिखो हंड्रेड परसेंट सच लिखो, या फिर लिखो कंप्लीट नो कॉन्टैक्ट, बिल्कुल ही नो कॉन्टैक्ट है। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपके जो PERSON हैं वो अपनी एनर्जीज़ को आप तक पहुंचाना चाहते हैं। अब डायरेक्टली बात तो एक अलग बात हो गई, पर मैं देख रही हूँ ये ना जब चुप हैं, जो साइलेंस रह रहे हैं और ये अंदर ही अंदर जो घुट रहे हैं, जो इनकी सफोकेशन हो रही है, ये चाहते हैं कि ये आपको खुद ना बताएं, पर इनकी एनर्जीज़ को आप समझो कि जब भी आप दोनों का नो कॉन्टैक्ट हो जाता है या लॉन्ग डिस्टेंस हो जाता है तो कुछ ना कुछ आपके मन में चलता रहता है, ठीक है, कुछ ना कुछ उनके मन में चलता रहता है और जिसको जानने के लिए आपके PERSON बहुत ज़्यादा बेताब है। मुझे ऐसा लगता है कि फेब्रवरी तक ना, फेब्रवरी तक इस रिलेशनशिप में हो सकता है कि आप आमने सामने आ जाओ। It feels like आप कहीं गए हो, आपके PERSON कहीं गए हैं, या फिर आप आसपास रहते हो, सेम जगह रोज़ देखते हो, मिलते हो, बात होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, कुछ ना कुछ मूवमेंट होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है, पर आपके PERSON से रहा नहीं जाता। ऐसा लगता है कि वो सिर्फ इसी रिलेशनशिप को सक्सेसफुल होते देखना चाहते हैं। This one particularly आपके साथ जो है, बहुत सारी चीज़ें पोस्टपोन्ड है, बहुत सारी चीज़ें पेंडिंग है आप दोनों के बीच में। ऐसा लगता है इनका मन करता है कि आपके साथ कहीं जाएं, आपको बाहर घुमाने लेके जाएं, या आपकी एनर्जीज़ को क्लियर किया जाए। इनके मन में बहुत बार आता है कि आपकी एनर्जीज़ को क्लियर किया जाए, मतलब आपको ऐसा फील कराया जाए कि पहले जैसा कुछ नहीं होगा और एक फ्रेश सी स्टार्टिंग हो रही है इस रिश्ते में। ऐसा चाहते हैं आपके PERSON, आपको एहसास दिलाना चाहते हैं, ठीक है ना, आपको बताना चाहते हैं। इस रिलेशनशिप को ये किसी भी कीमत में बचाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये वाला जो रिश्ता है वो बचा रहे, काइंड ऑफ। वो चाहते हैं कि ये जो रिश्ता है वो ख़त्म ना हो, ये स्टोरी अधूरी ना रह जाए। पर्सनली ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है जानने में कि आपके करंट फीलिंग्स क्या है। ऐसा लगता है कि ये सेपरेशन इनको तकलीफ़ हो रही है सेपरेशन से, लेकिन एक के बाद एक इनको ऐसा लगता है कि जैसे जैसे दिन बीतते जाएंगे ना, इनकी आंखों के सामने से कोहरा हटेगा और आप दोनों का नो कॉन्टैक्ट ना फिर से कॉन्टैक्ट में होने लगेगा। आपके PERSON को ऐसा लगता है और उनको बहुत ज़्यादा भरोसा भी है इस बात पे।
ठीक है, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं इस चीज़ से कि हाँ दोनों की बातचीत हो जाएगी, पक्का हो जाएगी, इस चीज़ में इनको कोई दुराहे नहीं है, मतलब डाउट नहीं है किसी भी चीज़ का। अगर मैं देख के बताऊं, ऐसा लगता है कि इनके अंदर जो ईविल साइड है, इनके अंदर जो वो सारी चीज़ें ना, ह्यूमन इमोशंस, इस समय इन पर बहुत ज़्यादा भारी है। एक तरफ से ये person आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बार-बार महसूस कर रहे हैं अपने पास। दूसरी ओर मैं देख रही हूँ कि इनको ऐसा लगने लगा है कि आप इनसे खुद ब खुद डिस्टेंस बना रहे हो, खुद ब खुद दूर जा रहे हो, या इनको ऐसा लगता है कि ये आप पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से आप खुश लग रहे हो, आपके person को लगता है कि आपकी लाइफ में भी कोई ऑप्शन है जिसके सहारे आप आगे बढ़ रहे हो, या आपको तो कोई बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके person की लाइफ में क्या हो रहा है, आपको ज़्यादा इस बात से कोई फ़र्क पड़ा नहीं है कभी भी, because वो भी जानते हैं कि ऐसा तभी होता है जब उन्होंने आपके साथ कुछ ऐसा कर दिया हो या आपने भी काफ़ी एफर्ट्स लगाने के बाद हाथ खड़े कर दिए, ऐसा लग रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों चीज़ एक्सपीरियंस कर रहे हो, मतलब आप इस person से हर्ट भी हो, लेकिन आप ये भी चाहते हो कि आपके person आपको हील करे। आप ये भी चाहते हो कि जितना आपने इस टाइम दिया है, मतलब इस person के लिए इन्वेस्ट किया है, अगर ये अभी भी सुधर जाते तो भी आप इस person को खुशी-खुशी अपना लोगे। मुझे लगता है कि आप इस person को सक्सेसफुल देखना चाहते हो, इनको मेहनत की कमाई का एहसास दिलाना चाहते हो। पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि आप चाहते हो कि ये person बहुत हार्ड वर्क करें, because ऐसा लगता है कि ये बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। अगर ये अपनी लाइफ को सिर्फ ऐसे ही बिता देंगे ना, तो आपको भी लगता है कि आपको डर लगता है कि इस person के साथ रहने से कहीं ऐसा ना हो कि आगे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डिस्टर्ब हो। आपको अभी करियर की भी पड़ी हुई है, आपको ऐसा लगता है कि अगर आप इनसे ज़्यादा टच में रहोगे या बात करोगे तो ऐसा ना हो कि एक डिस्ट्रैक्शन हो जाए, ऐसा नहीं चाहते। अब ऐसा लग रहा है कि तार से तार जुड़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आपके person को धीरे-धीरे रियलाइज़ हो रहा है कि ये जो टाइम है वो बहुत कम है और ये टाइम बहुत टेम्प्ररी है, ठीक है। और इनफैक्ट ऐसा लग रहा है कि कोई घड़ी की टिक-टिक हो रही है और ऐसा लगता है कि इन्होंने एक डेट डिसाइड कर रखी है। मैंने कहा ना, फेब तक आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा मूवमेंट होने वाली है। एक तारीख होगी इनके जहन में, एक कुछ होगा कि ये चाहेंगे कि आपको ना ये एकदम से आके शॉक कर दें, ठीक है ना, आपके सोच से परे ये आपको कुछ आके ऐसा बोलेंगे, मतलब ऐसा लगता है कि समथिंग वेरी अनएक्सपेक्टेड, बहुत अनएक्सपेक्टेड, जो आपके जहन में बिल्कुल भी नहीं है कि ऐसा भी हो सकता है। मूवमेंट उस तरीके से होगी यहाँ पे।
फॉर बहुत लोगों के लिए ऐसा लगता है कि अभी आप अपने नॉर्मल रूटीन से थोड़ा सा अलग हट के कुछ कर रहे हो अपने लिए, तो आप उस पर लगे रहो। सेल्फ डाउट आपको आ रहा होगा, लेकिन 2025-26 तक आपको क्लैरिटी बहुत अच्छी तरीके से मिलेगी अगर आप लगे रहोगे जिस चीज़ को आप कर रहे हो, ठीक है ना। बीच बीच में मुझे लग रहा है कि आपको पैनिक अटैक्स भी आ रहे हैं, बीच बीच में एंग्जाइटी अटैक्स आ रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है दिमाग में, कोई चीज़ होगी कि नहीं होगी। धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा मतलब गहराई से सोच रहे हो आप, ठीक है ना, काफ़ी गहराई से सोच रहे हो। मुझे लगता है कि आपको पता है कहीं ना कहीं आपके PERSON को बहुत दुख हो रहा है आपसे अलग होके, और आप चाहते हो कि ये दुख में तड़पे, दुख में तरसें, ठीक है। ऐसा लगता है कि आपके PERSON पूरी तरीके से टूट गए हैं, लेकिन एक चीज़ बता दूं आपको, जो चीज़ पता नहीं है, ये टूटने का जो भी इनका है, जो भी ये दुखी हैं वो आपको लेकर हैं, लेकिन लाइफ के दूसरे पार्ट्स में ना आप ये मत समझना कि ये अच्छा नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या ये फुल्ली आप पे डिपेंडेंट है, नहीं, ऐसा नहीं है। इसलिए मैं आपको एडवाइस दूंगी कि आप भी अपना कोई भी काम रोकना मत इस रिश्ते की वजह से, या ये सोच के कि बाकी तो काम बाद में हो जाएगा, पहले इसको सुधार लेते हैं। नहीं, स्टक एनर्जी आप अपने अंदर मत लाने देना। स्टक एनर्जी बहुत दिन से यहाँ पे नहीं देख रही हूँ, ऑल क्लियर है, पर मुझे ऐसा लगता है कि देर इज़ समथिंग कुकिंग। ये PERSON रेगुलरली किसी के टच में है जिससे ये कनेक्टेड फील कर रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है आपको कि ये PERSON आपसे अलग जा रहे हैं, अलग दिशा में जा रहे हैं। आपको ऐसा भी लगने लगा है कि इस PERSON को कोई दिलचस्पी नहीं है। दूसरी बात, विद इन नेक्स्ट 10 या 20 डेज़ एक बहुत ही अच्छा मौका, एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास आ रही है। अब वो अपॉर्चुनिटी क्या है आपको ध्यान में रखना है, अब वो अपॉर्चुनिटी क्या है आपको जहन में रखना है, अब वो किस चीज़ के लिए है ये भी चीज़ आपको जहन में रखनी है। लेकिन आपको बहुत ही अलर्ट रहना होगा आपके लव लाइफ को लेकर भी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैंने कहा अपॉर्चुनिटीज़ करियर में आ रही है, फाइनेंसेस में आ रही है, लव में आ रही है। आप अपने फाइनेंसेस को लेकर इतना टेंशन में मत रहो, because it is going to flourish, because 2024 is dedicated to financial stability. Health is also improving, पहले से ज़्यादा अच्छी स्टेट में हो, बहुत अच्छे उसमें हो, है ना, बहुत अच्छी एनर्जी में हो, बहुत ब्यूटीफुल है। ऐसा लग रहा है कि चीज़ें कितनी भी बिगड़ जाए आप संभाल रहे हो, तो संभालने वाली एनर्जी होनी चाहिए, है ना। चलिए इस reading को यहीं तक रखते हैं। आशा करती हूँ गाइडेंस दे पाई हूँ। मिलूंगी अगली reading में एक न्यू एनर्जी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू reading का लिंक है, देख के ज़रूर जाइएगा। Bye bye.